नमस्कार दोस्तों, आज हम केमिस्ट्री का अगला अध्याय शुरू करने जा रहे हैं, जो कि है compounds एंड mixtures. अब देखिए, जब हम बात कर रहे थे, आपको याद होगा पिछले चैप्टर में हमने बात की थी मैटर की, और मैटर के क्या प्रॉपर्टीज़ होते हैं, क्या स्टेट्स होते हैं, इसके बारे में हमने चर्चा की थी। अब हम उससे आगे बढ़ रहे हैं और हम ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि जो भी मैटर है हमारे सराउंडिंग में, जो भी आपके आसपास जितना भी मैटर आप देखते हैं, क्या सभी मैटर प्योर हैं, शुद्ध हैं, या कोई ऐसा भी मैटर है जो अशुद्ध है। तो शुद्धता क्या है, अशुद्धता क्या है, किसे हम कहेंगे कि प्योर सब्सटेंस है या मैटर है, किसे हम कहेंगे इम्प्योर है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो इसीलिए इस चैप्टर का नाम मैंने दिया है compounds एंड mixtures. यहाँ पे एक और बात आप ध्यान रखें कि जब हम बात करते हैं मैटर की, तो एक और मैटर भी होता है जिसे हम एलिमेंट कहते हैं। तो एलिमेंट की चर्चा हम यहाँ पर नहीं करेंगे, एलिमेंट चैप्टर की चर्चा हम अलग से करेंगे, अलग अध्याय में करेंगे, और किस तरह से विभाजित किया जाता है एलिमेंट को हम वहाँ पे देखेंगे। यहाँ पर जो हमारा सबसे प्रमुख उद्देश्य होगा वो होगा mixtures के बारे में पढ़ना, यानी एक तरह से हम ये कह रहे हैं कि जो भी इम्प्योर मैटर है उसके बारे में, यानी जो अशुद्ध मैटर है उसके बारे में हम ज़्यादा विस्तृत चर्चा करेंगे। कंपाउंड के बारे में हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे, लेकिन जो प्रायः हमारा जो मुख्य उद्देश्य है इस चैप्टर में वो है मिक्सचर। तो सबसे पहले आइए हम ये देखते हैं कि सब्सटेंस क्या होता है। पिछले चैप्टर में हमने बात की थी मैटर की, और आपको अगर स्मरण हो उसका डेफिनेशन जो हमने किया था वो ये था कि anything that has mass and occupy space can be called as matter. यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सब्सटेंस की, यानी पदार्थ की। तो पदार्थ हम किसे कहेंगे? Anything that can not be broken into further particles by applying any physical processes is called substance. दो प्रमुख बातें, can not be broken down into further particles, यानी और छोटे पार्टिकल में इन्हें विभाजित नहीं किया जा सकता, by applying any physical processes, यानी हम अगर केमिकल प्रोसेसेस अप्लाई करते हैं तो हम आगे भी इन्हें तोड़ सकते हैं, लेकिन फिजिकल प्रोसेसेस के द्वारा हम इन्हें नहीं तोड़ सकते हैं। तो केमिकल प्रोसेसेस क्या है और फिजिकल प्रोसेसेस क्या है, इसके बारे में भी हम इसी चैप्टर में चर्चा करेंगे आगे। लेकिन ये दो प्रमुख बातें आप ध्यान रखें। पहला, can not be broken into further particles by any physical processes. तो ऐसे जितने भी पदार्थ होंगे उन्हें हम सब्सटेंस कहते हैं। Matter can be classified into two types of substances, pure substance and mixtures, यानी इम्प्योर सब्सटेंस जैसा हमने देखा। तो प्योर सब्सटेंस हो गया और इम्प्योर सब्सटेंस हो गया। तो जब हम बात कर रहे हैं प्योर सब्सटेंस की, तो a substance that consists of only one type of particle, उसे हम कहेंगे प्योर सब्सटेंस। तो जैसे डायमंड, नमक, सल्फर, टिन, इनको हम प्योर सब्सटेंस कह रहे हैं। क्यों कह रहे हैं इसके बारे में हम चर्चा करेंगे आगे, लेकिन अभी के लिए बस इतना ध्यान रखें कि क्या प्योर सब्सटेंस होता है।
फिर mixture, when we combine different substances into each other mixture is formed. यानी हम बात ये कर रहे हैं कि डिफरेंट, आप यूँ कह लें pure substances, different pure substances को जब हम एक साथ मिला रहे हैं, एक मिश्रण पैदा हो रहा है, तो इस मिश्रण को हम मिक्सचर कहते हैं। तो एग्जाम्पल है लेमोनेड या नींबू पानी जो आप पीते हैं, वो एक मिक्सचर है। पानी और चीनी को यदि हम मिला दें तो वो एक मिक्सचर है। अगर हम मिट्टी की बात करें, सॉइल की बात करें तो वो एक मिक्सचर है। इवन आपने ब्रॉन्ज मेडल के बारे में सुना होगा, तो ब्रॉन्ज जो होता है वो भी मिक्सचर होता है। तो प्योर सब्सटेंस किसे कहेंगे, मिक्सचर किसे कहेंगे, इसके बारे में एक चर्चा होगी यहाँ पर। तो हम पहले शुरुआत करते हैं मिक्सचर से और समझते हैं कि मिक्सचर क्या है। तो सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी मिक्सचर होगा वो कई सारे या कुछ दो या तीन प्योर सब्सटेंसेस से बना होगा। ये प्योर सब्सटेंस एलिमेंट भी हो सकते हैं और ये प्योर सब्सटेंस कंपाउंड भी हो सकते हैं। तो एलिमेंट और कंपाउंड हो सकते हैं, इतना बस अभी ध्यान रखें आप। एलिमेंट क्या होते हैं और कंपाउंड क्या होते हैं, इनके बारे में हम अलग से चर्चा करेंगे। तो मिक्सचर हो गए प्योर सब्सटेंस से बने हुए। तो वापस एक बार यदि हम जाएं यहाँ पर, तो हमने देखा था कि मैटर प्योर सब्सटेंस या इम्प्योर सब्सटेंस हो सकता है। इम्प्योर सब्सटेंस को आप मिक्सचर कहेंगे, प्योर सब्सटेंस को आप या तो एलिमेंट कहेंगे या तो आप उन्हें कंपाउंड कहेंगे। ये दोनों आपके हो गए प्योर सब्सटेंस। तो चलिए हम सबसे पहले मिक्सचर की बात करते हैं और मिक्सचर कितने तरह के हो सकते हैं उन्हें हम देखें। तो मिक्सचर दो प्रकार के हो सकते हैं, एक जिन्हें हम हेट्रोजीनियस मिक्सचर कहेंगे और एक जिन्हें हम होमोजीनियस मिक्सचर कहेंगे। तो होमोजीनियस मिक्सचर वो होंगे जो बहुत अच्छे से घुल मिल चुके हैं, जिनमें आपको पता नहीं चलेगा कि वो मिक्सचर है। हेट्रोजीनियस मिक्सचर में आप बहुत आसानी से पता लगा पाएंगे कि ये हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। जैसे यदि मैं बात करूं मिट्टी की, तो मिट्टी में आप छोटे-छोटे कंकड़ देखते हैं, मिट्टी एक खुद में एक सब्सटेंस होता है भूरे रंग का, तो कई तरह की चीज़ें वहाँ पे मिली होती हैं और आप उन्हें बहुत आसानी से अलग कर पाते हैं। तो वैसे मिक्सचर को हम हेट्रोजीनियस मिक्सचर कह सकते हैं। या मान लीजिए आप पानी ले लीजिए एक ग्लास, एक ग्लास पानी में आप थोड़ा सा कंकड़ या पत्थर मिला दें, तो ये जो मिक्सचर है ये हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, क्योंकि इसमें कंकड़ या पत्थर को आप बहुत आसानी से अलग कर सकते हैं, पानी को आप अलग से देख पा रहे हैं, तो इसीलिए आप होमोजीनियस नहीं कहेंगे इन्हें, इन्हें हेट्रोजीनियस कहेंगे। तो होमोजीनियस क्या होता है? होमोजीनियस उस मिक्सचर को कहते हैं जहाँ पर आसानी से आप नहीं देख पाए कि उनका, उस मिक्सचर का क्या-क्या स्रोत है, कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट मैटर है उसके अंदर। जैसे अगर मैं चीनी पानी में मिला करके घोल दूं, तो पहले शुरुआत में तो आप हो सकता है कि देख पाएंगे कि चीनी जो है वो ग्लास के नीचे बैठा हुआ है, तो उस समय आप उसे हेट्रोजीनियस मिक्सचर कह सकते हैं। लेकिन जब आप एक बार मान लीजिए चम्मच लेकर के उसे मिला देते हैं पूरा अच्छे से, तो एक बार जैसे ही आप पूरा मिला देंगे और चीनी अगर आपको नज़र नहीं आ रहा है उस पानी में, तो आपको ये समझ में आएगा कि ऊपर से नीचे तक पूरे ग्लास में जो पानी है वो मीठा हो चुका है और एक समान मीठा है।
ऐसा नहीं है कि ऊपर में कम मीठा है और नीचे में ज़्यादा मीठा है, हर तरफ समान मीठा आप देखते हैं। दूध की यदि हम बात करें तो दूध भी कुछ ऐसा ही है। दूध में मान लीजिए आप अगर थोड़ा सा पानी मिला दें, अगर 10 एम एल पानी मिला भी दें और उसे घोल दें तो पता तो आपको चलेगा नहीं कि कितना दूध है और कितना पानी है। तो ये भी एक होमोजीनियस मिक्सचर बन जाता है। तो ऐसे जितने भी मिक्सचर होते हैं जिन्हें हम आसानी से नहीं देख पाते और जो भी पार्टिकल्स ऑफ मैटर हैं वो अलग-अलग आराम से एक दूसरे से घुल मिल जाते हैं, तो उन्हें हम कहते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। और जैसा कि आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं, हेट्रोजीनियस मिक्सचर में दोनों पार्टिकल्स एकदम अलग-अलग आपको नज़र आ रहे हैं। तो यही अंतर होता है होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस मिक्सचर के बीच। तो सबसे पहले हम बात करते हैं होमोजीनियस मिक्सचर की। तो mixture in which components mix well with each other uniformly, इस वर्ड को आप ध्यान रखें, uniformly are called homogeneous mixture. इसी के विपरीत जब हम बात करते हैं हेट्रोजीनियस मिक्सचर की, तो components in a heterogeneous mixture do not completely dissolve in each other, ध्यान रखें, and we can separate them by physical means. तो एग्जाम्पल के लिए जैसा हमने बात की थी उसी प्रकार का एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने यहाँ लिख रखा है कि यदि आप बालू को डाल देते हैं पानी में तो बहुत आसानी से आप देख पाएंगे कि बालू अलग है और पानी अलग है, और उसे घोल भी दें तो कुछ होता नहीं है, घोलने के बाद भी बालू अलग ही रहेगा, पानी अलग ही रहेगा। लेकिन चीनी को जब हम पानी मिला करके घोल रहे हैं तो क्या हो रहा है कि चीनी पानी में पूरी तरह से मिल जा रहा है और ऊपर से नीचे तक जो वो पानी होगा उसका टेस्ट एक ही प्रकार होगा, एक ही समान मीठा होगा। तो ये अंतर हो जाता है होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस मिक्सचर के बीच। तो एक बार यहाँ पर इस टेबल को आप देख लें, चाहें तो 5 मिनट के लिए पॉज कर लें इस स्क्रीन को, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि क्या-क्या डिफरेंस होते हैं होमोजीनियस मिक्सचर और हेट्रोजीनियस मिक्सचर के बीच। अब हम देखते हैं कि होमोजीनियस मिक्सचर और हेट्रोजीनियस मिक्सचर कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो जब हम बात करते हैं होमोजीनियस मिक्सचर की, तो ये शब्द सॉल्यूशन आपने सुना होगा। तो सॉल्यूशन जो होता है वो होमोजीनियस मिक्सचर होता है। जैसे solution of sugar in water, solution of water in milk, ये सारे जो हैं ये क्या है, ये होमोजीनियस मिक्सचर है। हेट्रोजीनियस मिक्सचर दो प्रकार के होते हैं, सस्पेंशन और कोलाइडल। सस्पेंशन किन्हें कहते हैं और कोलाइड किन्हें कहते हैं, इनके बारे में हम आगे विस्तृत चर्चा करेंगे। अभी पहले शुरुआत हम करते हैं सॉल्यूशन से। तो सॉल्यूशन क्या होता है, जो भी होमोजीनियस मिक्सचर होंगे उन्हें हम सॉल्यूशन कह सकते हैं। और यहाँ पर अनेक उदाहरण मैंने लिख करके दे दिए हैं आपको, आप इनका ध्यान रखें क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। Which of the following can be said to be a homogeneous mixture? Option में आपको दे दिया जाएगा suspension, colloidal, solution, none of the above. तो इसमें आंसर होगा सॉल्यूशन। तो solution of liquid into liquid, water and ink, solid into solid, alloy, जैसे हमने ब्रॉन्ज की बात की, तो ब्रॉन्ज क्या है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, और एलॉय क्या होते हैं इनके बारे में चर्चा करेंगे। Gas into gas air, solid into liquid sugar and water, solid into gas hydrogen and metals, liquid into gas carbon dioxide and water, जो कि आप अपने कोल्ड ड्रिंक्स में देखते हैं। तो ये सारे एग्जाम्पल हो गए अनेक प्रकार से कैसे हम सॉल्यूशन को देख सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि सॉल्यूशन केवल लिक्विड और लिक्विड का हो, सॉल्यूशन सॉलिड और सॉलिड का भी हो सकता है, सॉलिड लिक्विड का भी हो सकता है, सॉलिड गैस का भी हो सकता है, गैस लिक्विड का भी हो सकता है। तो सभी प्रकार की पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर हम देख सकते हैं। अब दो बात ध्यान रखें कि जो भी सॉल्यूशन होता है उसमें दो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, एक जिन्हें हम सॉल्यूट कहते हैं और एक जिन्हें हम सॉल्वेंट कहते हैं। तो जैसा कि मान लीजिए हमने एग्जाम्पल लिया था चीनी जो कि पानी में घुल जाता है उसका, तो आपको याद होगा मैंने शुरुआत में ही आपको कहा था कि चीनी पानी का एग्जाम्पल मैं लेता रहूँगा। तो मान लीजिए कि एक बर्तन है जिसमें पानी भरा हुआ है और उसमें आप नीचे चीनी मिला रहे हैं। तो चीनी जब आप मिला रहे हैं तो शुरुआत में क्या होगा, आपको पता है कि शुरुआत में ये जो चीनी है ये नीचे बैठा हुआ है। तो चीनी जो ये नीचे बैठा हुआ है इसका मतलब क्या है कि ये, ये जो सब्सटेंस होता है इसे हम सॉल्यूट कहते हैं और ऊपर ये जो सब्सटेंस है इन्हें हम सॉल्वेंट कहते हैं। यानी किसे हम कह रहे हैं सॉल्यूट और किसे कह रहे हैं सॉल्वेंट। तो डेफिनेशन पे आप ध्यान दें, substance in which another substance is mixed is called solvent. यानी जो बेस तैयार कर रहा हो, जो ज़्यादा मात्रा में हो, उसे हम कहेंगे solvent. Now water is a solvent in which we can mix different substances such as salt और शुगर। फिर सॉल्यूट क्या है? Substance that is added to the solvent to form the solution is called as solute. तो जो हम ऊपर से डाल रहे हैं, जिस चीज़ में डाल रहे हैं, उसके हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि सॉल्वेंट क्या है और सॉल्यूट क्या है। अब जैसे मान लीजिए कि एक बर्तन में आपके पास दूध रखा हुआ है और दूध में थोड़ा सा पानी आप मिला रहे हैं, तो यहाँ पर पानी जो है ये सॉल्यूट हो जाएगा, क्योंकि पानी को आप दूध में मिला रहे हैं। यदि मान लीजिए बर्तन में पानी रखा हुआ होता और उसमें थोड़ा सा दूध हम मिला रहे होते, तो वैसे में हम कहते कि दूध सॉल्यूट है और पानी सॉल्वेंट है। तो जो ज़्यादा मात्रा में है, जो आपके लिए बेस तैयार कर रहा है उस सॉल्यूशन का, उसे हम सॉल्वेंट कहेंगे, और जिसे हम ऊपर से मिलाएँ, अलग से मिलाएँ, ला करके मिलाएँ, उन्हें हम सॉल्यूट कहेंगे। तो इस बात का ध्यान रखें। तो एक बार हम देखते हैं कि सॉल्यूशन के क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं। सबसे पहले ये एक होमोजीनियस मिक्सचर है। We cannot see the particles of solution through naked eyes as they are as small as 1 nanometer in diameter.
तो जिसके बारे में हमने चर्चा की कि होमोजीनियस मिक्सचर में आप देख नहीं पाएंगे कंपोनेंट कौन-कौन से हैं, और इसका कारण क्या होता है कि जो भी पार्टिकल्स हैं वो इस प्रकार से मिले हुए हैं कि उनके पार्टिकल्स का साइज़ इतना छोटा है कि आप नहीं देख पाएंगे उन्हें। ये लाइन आप बिल्कुल ध्यान रखें, particles of a solution do not scatter light through them as they are extremely small. यानी जो भी पार्टिकल होते हैं सॉल्यूशन के, उनके थ्रू आप ये नहीं देखेंगे डिस्पर्जन ऑफ लाइट हो जाए। देखिए डिस्पर्जन ऑफ लाइट होते हुए आप देखते होंगे, अगर मान लीजिए कि आप एक बंद कमरे में हैं, पर्दा लगा हुआ है, पर्दे में आप छोटा सा अगर छेद कर दें तो उसके थ्रू आप देखेंगे कि सूर्य की रोशनी आ रही है और उसमें आपको छोटे-छोटे पदार्थ हो सकते हैं दिखें, छोटे-छोटे कण दिखें आपको। तो ये जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स और कण दिख रहे हैं आपको, ये क्या है, इनके थ्रू लाइट डिस्पर्स हो पा रहा है। तो क्योंकि इनके थ्रू लाइट डिस्पर्स हो पा रहा है, इसीलिए हम इन्हें होमोजीनियस मिक्सचर नहीं कहेंगे, इन्हें हम सॉल्यूशन नहीं कहेंगे। ये हेट्रोजीनियस मिक्सचर के एग्जाम्पल है। हो सकता है कि आपने ये देखा होगा कि आपके घर में अगर झाड़ू लगाया जा रहा है सुबह में, तो आप सूर्य की रोशनी के बीच से उन पार्टिकल्स को हवा में तैरते हुए देख पाते हैं। तो इसीलिए ये सोल्यूशन नहीं कहलाएगा, क्योंकि उनके पार्टिकल्स अभी भी अलग थलग हैं और आपको उनके थ्रू सूर्य की रोशनी डिस्पर्स होते हुए नज़र आ रही है। तो इसीलिए इस बात का ध्यान रखें कि इसीलिए ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है सॉल्यूशन और हेट्रोजीनियस मिक्सचर के बीच में अंतर करने के लिए। We can not separate the particles of solution by methods of filtration. बहुत साधारण सी बात है, चीनी पानी का एग्जाम्पल हमने लिया, उसे अगर आप छन्नी से अगर छानते हैं तो उसे आप अलग तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन यही मान लीजिए कि चाय पत्ती होती है, चाय बना रहे होते हैं आप, जब आप छन्नी का इस्तेमाल करते हैं तो वैसे में क्या होता है कि चाय पत्तियां जो है वो छन्नी के ऊपर रह जाती हैं और चाय जो है वो नीचे चला जाता है। यानी ये क्या था, हेट्रोजीनियस मिक्सचर था। तो होमोजीनियस मिक्सचर में आप पार्टिकल को अलग केवल फिल्ट्रेशन से नहीं कर पाएंगे, आपको उसके लिए दूसरे मेथड्स की ज़रूरत पड़ेगी। अब हम बात करते हैं एक अलग टाइप के सॉल्यूशन की या अलग टाइप की होमोजीनियस मिक्सचर की, जिन्हें हम एलॉय कहते हैं। तो एलॉय जैसे कि हमने ब्रॉन्ज की बात की थी, ब्रास एक और एग्जांपल हो जाता है। तो कॉपर और टिन को जब हम मिलाते हैं तो ब्रॉन्ज बनता है, कॉपर और जिंक को जब हम मिलाते हैं तो ब्रास बनता है, और ऐसे कई सारे एग्जाम्पल हैं। जैसे एक और एग्जाम्पल है स्टील। तो स्टील में क्या है, स्टील में भी अलग-अलग प्रकार के एलिमेंट देखे जा सकते हैं। कार्बन होता है इसमें, आयरन होता है और इसके अलावा अन्य कुछ elements भी होते हैं। तो स्टील भी क्या है, स्टील भी एक अलॉय है। तो ये अलॉय का मतलब क्या होता है, अलॉय क्योंकि देखिए अगर आप स्टील देख रहे हो या आपने ब्रॉन्ज देखा हो तो देखने में तो प्योर सब्सटेंस लगता है, लेकिन प्योर सब्सटेंस होते नहीं हैं, क्योंकि इनमें दो अलग-अलग पदार्थ मिले हुए हैं, होमोजीनियसली मिले हुए हैं, क्योंकि इनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो ज़्यादा चेंज नहीं होती हैं, इन्हें हम अलग कर सकते हैं। दूसरा क्या रीज़न होता है कि जैसे मान लीजिए आप अगर बात करते हैं किसी कंपाउंड की, कंपाउंड क्या होता है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। जैसे पानी एक कंपाउंड है, और स्टील जो है वो कंपाउंड नहीं है, वो मिक्सचर है। अंतर क्या होगा दोनों के बीच में कि जब हम स्टील की बात करते हैं तो स्टील में जो आयरन होगा, कार्बन होगा या दूसरे जो elements होंगे, उनका जो रेशियो होगा वो एकदम एग्जैक्टली फिक्स नहीं होता है, मोर और लेस उतना ही होता है जितना आप चाहें। जैसे आप अगर ब्रॉन्ज की बात करें तो ब्रॉन्ज में कॉपर होता है और टिन जो है वो अप टू ट्वेल्व परसेंट होता है, यानी आठ परसेंट टिन भी हो सकता है, दस परसेंट टिन भी हो सकता है, ग्यारह परसेंट टिन भी हो सकता है, बारह परसेंट टिन भी हो सकता है। ब्रास की जब हम बात कर रहे हैं तो अप टू फिफ्टी परसेंट जिंक, यानी फोर्टी परसेंट जिंक भी हो सकता है, फोर्टी फाइव परसेंट जिंक भी हो सकता है। तो ये जो रेशियो है जो अलग-अलग elements का, ये सेम हो ये ज़रूरी नहीं है। लेकिन जब हम पानी की बात करते हैं तो पानी में दो एलिमेंट होते हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। और ये जो हमेशा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होंगे ये हमेशा एक फिक्स रेशियो में होंगे, टू इज टू वन, यानी दो भाग हाइड्रोजन के साथ अगर एक भाग ऑक्सीजन मिलेगा तभी पानी मिलेगा। लेकिन अगर मान लीजिए कि यही जो रेशियो है ये इससे अलग हो जाए तो आप देखेंगे कि कुछ और बन जाएगा, वो पानी नहीं रहेगा। तो यही अंतर होता है कि जब हम बात करते हैं पानी की या किसी भी कंपाउंड की, तो ये जो रेशियो होते हैं प्योर सब्सटेंसेस के या elements के, ये हमेशा फिक्स्ड होते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं एलॉय की या किसी भी मिक्सचर की, तो उसमें हम ये देखते हैं कि ये जो मिक्सचर में जो विभिन्न सब्सटेंस हैं इनके जो रेशियो हैं ये अलग-अलग हो सकते हैं। तो इस बात का आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। अब कुछ अलग-अलग टर्म हैं सॉल्यूशन को लेकर के जिन्हें हम देख लेते हैं। एक कि डाइल्यूट सॉल्यूशन किसे कहते हैं। डाइल्यूट सॉल्यूशन उसे कहेंगे जिसमें सॉल्यूट बहुत कम मात्रा में हो, जिसमें जो सॉल्यूट है वो बहुत कम मात्रा में हो और जो सॉल्वेंट हो वो काफ़ी अधिक मात्रा में हो। तो ये अंतर होगा सॉल्यूट और सॉल्वेंट के बीच जब हम कह रहे हैं डाइल्यूट है। फिर होता है अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन उसे हम कहते हैं जिसमें और सॉल्यूट अभी मिलाया जा सकता है। यानी मान लीजिए कि आप, फिर से मैं उदाहरण लेता हूँ चीनी और पानी का, तो एक बर्तन में आपके पास पानी है और इसमें आप थोड़ा सा चीनी मिलाते हैं। आप थोड़ी देर तक घोलेंगे तो आप देखेंगे कि चीनी पूरी तरह से घुल गया। आप और चीनी मिलाइए, उसको फिर से घोलिए, हो सकता है थोड़ी देर बाद वो भी घुल जाए। लेकिन एक समय ऐसा आएगा जिसके बाद आप चीनी अगर डालते हैं तो वो और नहीं घुलेगा। तो जब ये घुलना बंद हो जाए, घुलना क्यों बंद हो जाएगा सबसे पहले ये समझिए। पिछले चैप्टर में हमने बात किया था कि जो भी लिक्विड है उसके बीच के जो सब्सटेंस हैं उसमें रिक्त स्थान होते हैं जिनके कारण आप चीनी जैसे पदार्थ को मिला पाते हैं। लेकिन एक समय ऐसा आएगा जब जो भी पार्टिकल्स के बीच के रिक्त स्थान थे वे भर गए। हमने बहुत सारा चीनी इसमें मिला दिया तो पानी के पार्टिकल्स के बीच में जितने भी रिक्त स्थान थे वो चीनी से भर गए हैं अब। तो एक बार जब वो चीनी से भर जाएंगे तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आप, आप और चीनी मिलाते भी हैं तो ये नहीं घुलेगा। तो जब तक आप ये और चीनी को घोल पा रहे हैं तब तक आप इन्हें अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन कहेंगे। जब आप और नहीं घोल पाएँ तब आप उसे सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहेंगे। ठीक है, तो और चीनी जब ऐड ना हो पाए तो सैचुरेटेड सॉल्यूशन हो गया। जब तक हम चीनी को ऐड कर पा रहे हैं तब तक हम इसे अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन कहेंगे। फिर होता है कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन। तो कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन हम उसे कहते हैं जहाँ पर सॉल्यूट जो है सॉल्वेंट में वो बहुत अधिक मात्रा में हो। तो जैसे अगर हम बहुत ज़्यादा चीनी मिला देते हैं जब चाशनी बनाते हैं, तो चाशनी बनाने में और एक चम्मच चीनी मिलाते हैं जब आप ग्लास में, उन दोनों के बीच में क्या अंतर है? चाशनी में चीनी की मात्रा बहुत अधिक होती है, यानी सॉल्यूट की मात्रा बहुत अधिक है। तो जब सॉल्यूट की मात्रा बहुत अधिक होगी तो उसे हम कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन कहेंगे। और जब आप ये देखते हैं कि सॉल्वेंट की मात्रा बहुत अधिक है तो वो डाइल्यूट सॉल्यूशन होता है। तो ये अंतर है डाइल्यूट और कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन के बीच। तो अब जब हम कॉन्सेंट्रेशन और कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं तो ये समझने की कोशिश करते हैं कि कॉन्सेंट्रेशन का मतलब क्या होता है। Concentration refers to the amount of substance per defined space और can be defined as the ratio of solute in a solution to either solvent और टोटल सॉल्यूशन। यानी जब हम बात कर रहे हैं कि आपके पास एक सॉल्यूशन है तो आइदर सॉल्यूशन में सॉल्यूट की मात्रा कितनी है या सॉल्वेंट में सॉल्यूट की मात्रा कितनी है, उसको हम कहेंगे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। तो एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि कॉन्सेंट्रेशन का मतलब क्या होता है। मान लीजिए कि फिर से शुगर वाटर का मैं एग्जांपल ले रहा हूँ। मान लीजिए आपके पास 100 ग्राम पानी चीनी का घोल है। इस 100 ग्राम में हम ये देख रहे हैं कि 70 ग्राम जो है इसमें ये पानी है और 30 ग्राम आपने इसमें चीनी मिलाया है। तो जब हम कॉन्सेंट्रेशन बोलते हैं किसी भी सॉल्यूशन का तो दो प्रकार से हम बोल सकते हैं। या तो हम ये कहेंगे कि इसका ये 30% सॉल्यूशन है। 30% सॉल्यूशन का अर्थ क्या हो जाएगा कि 100 ग्राम सॉल्यूशन में 30 ग्राम हमने चीनी मिलाया हुआ है। या हम दूसरी प्रकार से इसे ये कह सकते हैं कि ये 30/70 सॉल्यूशन है, यानी 30/70 का मतलब ये हो जाएगा कि 30 ग्राम इसमें सॉल्यूट है और 70 ग्राम इसमें सॉल्वेंट है। तो हम ये हमेशा ध्यान रखते हैं कि हम किस प्रकार से डिफाइन कर रहे हैं। जैसे आप ये देखें, यहाँ पे तीन एग्जाम्पल मैंने ले रखे हैं आपके लिए। एक percentage by mass. Percentage by mass का मतलब हम mass of solute by mass of solution देख रहे हैं।
और क्योंकि परसेंटेज है तो ये इंटू हंड्रेड कर रहे हैं, आपने अपने मैथ्स के कक्षा में पढ़ा होगा इसे। परसेंटेज बाय वॉल्यूम यानी volume of solute divided by volume of solution, into hundred कर रहे हैं क्योंकि परसेंटेज निकालना है। एक और जो बहुत प्रचलित तरीका होता है किसी भी सॉल्यूशन को मापने का, वो होता है पार्ट्स पर मिलियन। पार्ट्स पर मिलियन मतलब mass of solution divided by mass of solvent. ध्यान रखिए यहाँ पर, यहाँ पर हम सॉल्वेंट की बात कर रहे हैं, ऊपर हम सॉल्यूशन की बात कर रहे थे, और उसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं टेन टू द पावर सिक्स से, क्योंकि मिलियन की हम बात कर रहे हैं। एक मिलियन कितना होता है? एक मिलियन होता है दस लाख के बराबर, तो इसीलिए टेन पे पावर सिक्स की बात कर रहे हैं। तो पार्ट्स पर मिलियन क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि कई सारे ऐसे सॉल्यूशन होते हैं जिसमें सॉल्यूट की मात्रा बहुत कम होती है, और क्योंकि सॉल्यूट की मात्रा बहुत कम होती है इसलिए हम इसे पार्ट्स पर मिलियन में नापते हैं, हम इसे कभी भी परसेंटेज बाय वॉल्यूम या परसेंटेज बाय मास में नहीं नापते। तो ये हो गई कंसंट्रेशन की बात।